नमस्कार दोस्तो, GDS Conduct and Engagement Rule का Rule No.8 हमाज देखने वाले हैं, जो कि यह है Termination of Engagement, खास कर जिनका भी तीन साल नहीं हुआ है, उनके लिए जानना थोड़ा जरूरी हो जाता है दोस्तो, किसी भी GDS का तीन साल complete नहीं हुआ है duty, उनको किसी भी वक्त Terminate किया जा सकता है, Terminate का मतलब है, किसी भी वक्त उनको dismiss किया जा सकता है, उनके पत से उनको हटाया जा सकता है, इन तीन साल के दर्मियान, फर्स पॉइंट में आप देखिए, Engagement of a Savak, who has not already rendered more than 3 years continuous engagement, from the date of his her engagement, shall be liable to be terminated at any time, वही मैं बता रहा था आप से, कि तीन साल अगर आपका नहीं हुआ है, किसी भी वक्त हटाया जा सकता है, हाला कि किस situation में हटाया जाएगा, क्या गलती की होगी तो हटाया जाएगा, यह यहाँ पर mention नहीं है, लेकिन किसी भी वक्त notice आ सकता है, कि आप, और notice आने के बाद, आपको एक महीने के अंदर अपना पद त्याग करना होगा, second point में आप देखिए The period of such notice shall be one month, मतलब जब भी notice आए, तो उसके एक महीने के भीतर आपको वहाँ से हटना पड़ेगा, यहाँ देखिए उसके बात क्या दिया है, provided that the engagement of any such सेवक may be terminated forthwith and on such termination, the सेवक shall entitle to claim a sum equivalent to the amount of basic time related continuity allowance plus dearness allowance, तो जो एक महीने का जो time होगा न, देख उस एक महीने का आप claim कर सकते हो, जो TRCA आपको मिल रहा था उस एक महीने के पहले तक, उसी rate से आपको एक महीने का TRCA मिलेगा, और वो देखिए money order से मिलेगा आपको, ओ अकाउंट में नहीं आएगा, जैसे salary आपको उस टाइप का नहीं आएगा, आपको उसके लिए claim करना होगा, जो यह one month का period है, जो आपको दिया जा रहा है, छोडने के लिए, जो आपका post है, उसको छोडने के लिए one month आपको दिया जा रहा है, notice issue होने के बाद, उस एक महीने का claim आप कर सकते हैं, TRCA जो आपको मिल रहा था, और वो TRCA आपको money order के थ्रू मिलेगा, और तुरंत आपको छोडना होगा, द TRCA आपका बन रहा था, एक महने से पहले तक, उसी rate से आपको money order के थ्रू, TRCA प्लस DA, प्लस जो भी allowance आपका due है, वो सब आपको मिल जाएगा, और note में देखिए क्या लिखा है, वही उसी की चर्चा हो रही थी, देखिए money order के थ्रू यहां पर दिया जाएगा, यहां आप one month का TRCA है, उसको money order के थ्रू आपको दिया जाएगा, उसके लिए आपको claim करना होगा, ऐसे ही नहीं दिया जाएगा, जब आप claim करेंगे तो money order के थ्रू आपको जो same basic TRCA का rate मिल रहा था, वही same rate आपको money order के थ्रू मिल जाएगा, किसी भी वक्त तीन साल के अंदर, जिनका भी तीन साल नहीं हुआ है, ध्यान में रखिएगा, किसी भी वक्त आपको वहाँ से हटाया जा सकता है, और जब यह ऐसा होगा, देखिए, note number 2 में देखिए, when engagement of GDS is terminated under this rule, मतलब under rule 8 के हिसाब से अगर किसी GDS को हटाया जाता है, तो वो किसी भी GDS gratitude या फिर severance amount के हगदार नहीं होंगे, युकि आपको पता है कि GDS gratitude जब तक minimum 10 year service होती नहीं है, तब तक severance amount on gratitude नहीं दी जाती है, तो उसके हगदार वो नहीं होंगे, तो rule number 8 के बारे में आपको आज पता चला होगा, termination of engagement, simple सा कहने का मतलब यह है, कि 3 साल अगर किसी भी GDS का नहीं हुआ है, तो व